हेलो एवरीवन, मैं हूं आपके साथ सीमा चौधरी, एक बार फिर से हाजिर एक नई वीडियो एक नए टॉपिक के साथ। और आज हम बात करने वाले हैं एक नए सीरीज की रिव्यू को लेकर के। तो हम बात करेंगे kaalkoot के रिव्यू को लेकर के। तो देखिए, इंडियन सिनेमा के पक्के वाले फैंस के लिए इस बात से इनकार कर पाना मुश्किल है कि उनके अंदर एक vijay varma फैन रहता है। डायलॉग्स, दहाड़ और लव स्टोरीज 2 जैसे, डार्लिंग दहाड़, लव स्टोरीज 2 जैसे दो प्रोजेक्ट्स में अगर बात की जाए, इन तमाम प्रोजेक्ट्स की बात कर ली जाए तो विजय ने सभी का दिल जीता है। इस बार स्क्रीन पर उनका किरदार देख करके लगता है कि कुछ ना कुछ कांड बस होने ही वाला है। लेकिन kaalkoot ने एक साथ दो बड़े काम किए हैं। एक तो इस शो ने आखिरकार vijay varma को हीरो बना दिया है और दूसरा ये कि शो ऐसी कहानी कहता है जो लेंस का काम करता है। kaalkoot आपको अपनी ही आसपास के उन अंधेरे कोनों को खोल करके दिखाता है जो है तो बहुत डरावने, मगर उन्हें शर्म के पर्दे से बहुत खूबसूरती के साथ ढक दिया जाता है। इसको लेकर के ये बेहतरीन सीरीज है। इस महीने या आया नेटफ्लिक्स का शो कोहरा एक बेहतरीन क्राइम थ्रिलर होने के साथ साथ एक सॉलिड सोशल स्टडी की तरह था। kaalkoot की भी लगभग कुछ ऐसे ही कहानी है, कुछ ऐसे ही करना है, लेकिन दोनों शोज अपनी बात बहुत अलग भाषा में कहते हैं। एकदम अलग जमीन से निकली ये दो कहानियां एक दूसरे को जैसे पूरा करती है। मगर kaalkoot की सिनेमैटिक भाषा और स्टाइल में एक रिस्क है जो इसको थोड़ा सा नेगेटिव पक्ष है। लेकिन चाहे टेक्निकल डिटेल्स हो, परफॉर्मेंस हो या फिर सोशल नैरेटिव हो, kaalkoot हर तरह से एक जरूर देखे जाने लायक शो है जो कि हर कोई देखना भी चाहेगा। रविशंकर त्रिपाठी एक पुलिस ऑफिसर हैं जो 3 महीने में ही अपनी नौकरी से तंग आ चुके हैं। एक क्रांतिकारी सोच के साथ वाले प्रोफेसर कवि का बेटा रवि यानी कि vijay varma उन तौर तरीकों से खुद को एडजस्ट नहीं कर पाता है, सिस्टम में नहीं ढल पाता और इसी को लेकर के पूरा सीरीज है। तो काफी खास सीरीज और विजय तो हालांकि काफी कमाल करते भी नजर आते हैं स्क्रीन पे। तो आपको कैसी लगी ये स्टोरी और कितना पसंद करेंगे आप इस शो को, कमेंट करके जरूर बताएं, वीडियो जरूर शेयर करें। धन्यवाद।